Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, एनटीए के application form में फ़ोटो को लेकर आपके जितने सारे भी डाउट हैं वो मैं इस Video में दूर करने वाला हूं। तो इसमें जो फोटोग्राफ है वो दो प्रकार के फोटोग्राफ आपको अपलोड करने हैं। सबसे पहले है पोस्ट कार्ड साइज़ का फोटोग्राफ। पोस्ट कार्ड साइज़ का फोटोग्राफ बड़ा होता है, फोर इंटू सिक्स का होता है। पहले जो पोस्ट कार्ड होता था उसी साइज़ का ये फोटोग्राफ होता है। इसके बाद में एक छोटा फोटोग्राफ, पासपोर्ट साइज़ का फोटोग्राफ, ये दोनों फोटोग्राफ आपको अपलोड करने हैं application form के साथ में। जो पासपोर्ट साइज़ का फोटोग्राफ और पोस्ट कार्ड साइज़ का फोटोग्राफ अपलोड करना है वो 10 से 200 के बी के बीच में अपलोड करना है। ये जो फोटोग्राफ है वो फर्स्ट जनवरी 21 के बाद में खिंचा हुआ होना चाहिए, उसके बाद क्लिक किया हुआ होना चाहिए और उस पर आपका नाम क्लियरली इंडिकेट होना चाहिए, आपका नाम लिखा होना चाहिए, यानी कैंडिडेट का नाम लिखा होना चाहिए और वो डेट लिखी होनी चाहिए जिस डेट को फोटोग्राफ आपने क्लिक किया है। फोटोग्राफ में कैप और गॉगल्स नहीं होना चाहिए। इसके बाद में 80% फेस कवर होना चाहिए इसमें। इसके बाद जो आपके ईयर्स हैं वो क्लियरली विजिबल होने चाहिए, वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। अभी इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट के डाउट्स थे, मेरे पास कमेंट्स भी आए थे कि सर फोटोग्राफ में मेरे ईयर हैं वो क्लियरली विजिबल नहीं हैं, तो आप फ्रंट में अगर फ़ोटो सही तरीके से खिंचवाते हैं तो दो, दोनों ईयर आपके क्लियरली विजिबल होते हैं। तो इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। अगर आपको खुद को डाउट है, फोटोग्राफ में कोई मिस्टेक है, तो आप दोबारा से क्लिक करवा सकते हैं इसमें। दूसरी बात, अगर आप जो चश्मा है वो रेगुलर पहन रहे हैं, पावर का चश्मा पहन रहे हैं, तो वो आप लगा के फ़ोटो क्लिक करवा सकते हैं। इसमें जो कंप्यूटर जनरेटेड फ़ोटो है, यानी कि कंप्यूटर से काट छांट के की हुई फ़ोटो है, वो एक्सेप्ट नहीं होगी। इसके बाद में इसमें ये जो आपके पास में फ़ोटो है पासपोर्ट साइज़ की, वो छः से आठ फ़ोटो आप रख लें बनवा के, क्योंकि ये बाद में भी काम आएंगी, एडमिशन के टाइम में भी काम आएंगी। इसके बाद पोस्ट कार्ड साइज़ की फ़ोटो है वो चार से छः फ़ोटो आप बनवा के रख लें, colour photograph with white background के साथ में। तो इस प्रकार की ये कंडीशन है, तो इस प्रकार से आप इसको बनवा के रख सकते हैं। अभी सबसे ज़्यादा डाउट स्टूडेंट को ये रहता है कि कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने फ़ोटो पे नाम भी नहीं लिखा है, डेट भी नहीं लिखा है, फॉर्म ऑलरेडी सबमिट कर दिया है और फ़ोटो उन्होंने वही अपलोड की है।
तो मैं आपको बता दूं कि इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप बिना नाम और डेट के फ़ोटो भी अपलोड कर सकते हैं। पहले प्रीवियस ईयरों में भी ऐसा हुआ था, ये पहले भी लिखा हुआ आता था, इंस्ट्रक्शंस में ये सारे आते थे, लेकिन पहले भी स्टूडेंट ने अगर इस प्रकार के फ़ोटो जिस पे नाम नहीं है, डेट नहीं है, वो अपलोड किया है तो वो एक्सेप्ट हुई हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि स्टूडेंट इसी टेंशन में रहते हैं, पहले जल्दीबाजी में अपलोड कर दिया उसके बाद में टेंशन बनी रहती है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप का जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट हो जाएगा। इसके बाद में हम बात करें सिग्नेचर की, तो इसमें सिग्नेचर आपके रनिंग हैंड में सिग्नेचर होने चाहिए। जैसे कैपिटल लेटर में लिख देते हैं वो भी माने नहीं होगा, आप इसको वाइट पेपर पर रनिंग हैंड में ब्लैक इंक पेन से स्कैन करके फोर से थर्टी के बी के बीच में इसको अपलोड कर दें स्कैन करके। अभी काफ़ी स्टूडेंट का ये भी डाउट है कि इन्होंने ब्लैक पेन की बजाय ब्लू पेन से सिग्नेचर करके अपलोड किया है, तो वो भी एक्सेप्टेबल है, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, उनको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी लेफ्ट थंब की बात करें तो लेफ्ट थंब ब्लू इंक का जो पैड आता है उस पैड से आप इम्प्रेस करके लेफ्ट थंब आप एक वाइट पेपर पर इम्प्रेस करके उसको स्कैन करके अपलोड कर सकते हैं इसको। ये टेन से टू हंड्रेड के बी की साइज़ पर अपलोड होगा। ये सारे के सारे जो इमेज हैं वो जेपीजी फॉर्मेट में होने चाहिए। अगर किसी कैंडिडेट के लेफ्ट थंब नहीं है तो उस कंडीशन में वो राइट थंब भी अपलोड कर सकते हैं। तो इसमें आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप सावधानी से, अगर आपने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है, फॉर्म नहीं भरा है, तो फ़ोटो नया क्लिक करवा के आप आराम से फ़ोटो अपलोड करें, क्योंकि इसमें बाद में आगे टेंशन ही बनी रहती है अगर थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है। और फिर से मैं बता दूं कि जिन स्टूडेंट ने एप्लीकेशन ऑलरेडी अप्लाई कर दिया, फ़ोटो पे नाम और डेट नहीं लिखा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, वो फ़ोटो एक्सेप्ट हो जाएगी। तो इस प्रकार का मैं सोच रहा हूँ कि आपका जो भी डाउट था फ़ोटो, सिग्नेचर और लेफ्ट थंब के रिलेटेड, वो क्लियर हो चुका होगा। इसके बारे में और कोई आपका डाउट है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं आपसे लेता हूँ विदा। जय हिंद।